हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Jansamarth Portal के बारे में। Jansamarth Portal को अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने हाल ही में लॉन्च किया है। ये बहुत ही ज़्यादा beneficial and first of its kind है, मतलब कि अपनी तरह का ये पहला ऐसा पोर्टल है जिसे गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बताऊंगा Jansamarth Portal के बारे में, ये किस तरीके से आपको हेल्प कर सकता है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और कैसे इसको यूज करना है। मतलब कंप्लीट स्क्रैच से जितनी भी डिटेल हो सकती है Jansamarth Portal के बारे में सभी डिस्कस करूंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और मज़ेदार वीडियो होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बताता हूं कि Jansamarth Portal है क्या। दोस्तों Jansamarth Portal एक नेशनल पोर्टल है, मतलब कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोर्टल है नेशनल लेवल पर, जिसे क्रेडिट लिंक्ड जितनी भी गवर्नमेंट के स्कीम्स चल रहे हैं उनको एक जगह पर एक साथ लाने के लिए ये बनाया गया है। मतलब क्रेडिट लिंक्ड का मतलब क्या है, सिंपल भाषा में अगर बात करें तो जितनी भी लोन के स्कीम है, मतलब गवर्नमेंट के द्वारा जो लोन प्रोवाइड किया जाता है, उन स्कीम्स को एक प्लेटफॉर्म पे मतलब इंटीग्रेट करने के लिए Jansamarth Portal बनाया गया है। पहले क्या होता था कि बहुत सारी जो लोन की स्कीम्स चल रही हैं गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की, क्रेडिट लिंक्ड जिनको बोलते हैं, अगर फॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो क्रेडिट लिंक्ड हो गया, ठीक है। तो जितनी भी क्रेडिट लिंक्ड गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं वो अब पहले क्या थी, बिखरी हुई थी। मतलब जो सिटीजन्स हैं, जो लोग हैं, इंडियन लोग हैं, उनको क्या करना पड़ता था कि हर स्कीम को बारी-बारी से देखना पड़ता था और बहुत सारी स्कीम्स के बारे में पता नहीं चल पाता था। मतलब आप देख सकते हैं कि हमारे कंट्री में डिजिटल पेनिट्रेशन तो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, मतलब डिजिटली हर कुछ है, बहुत सारा सरकार का जितना भी डाटा है, स्कीम्स है, सब कुछ डिजिटल है, स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा है। लेकिन डिजिटल लिटरेसी देखा जाए लोगों में तो अभी भी बहुत ही मतलब, ए, मतलब एक चिंताजनक विषय है जिस लेवल पे इंडिया डिजिटली ग्रोथ कर रहा है। तो इसके कारण क्या होता था कि लोगों के अंदर डिजिटल नॉलेज ना होने के कारण वो ढूंढ नहीं पाते थे जो भी क्रेडिट लिंक्ड स्कीम्स थी गवर्नमेंट को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, जितनी भी लोन की स्कीम है, क्रेडिट लिंक्ड स्कीम है, उन सभी को इंटीग्रेट कर दिया एक ही पोर्टल पे, ठीक है। तो आप अब क्लियर हो गया है कि ये नेशनल पोर्टल क्या है, Jansamarth Portal क्या है, जो कि क्रेडिट लिंक्ड गवर्नमेंट स्कीम्स के लिए बनाया गया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आप अप्लाई कर सकते हैं किसी भी मतलब स्कीम्स के लिए। जो चार कैटेगरी है, मैं उन कैटेगरी के बारे में भी बताऊंगा कि किन किन कैटेगरी के जो स्कीम्स हैं वो यहाँ पर डाले गए हैं। यहाँ पर आप क्या क्या कर सकते हैं पहले वो बताता हूँ। आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं कि क्या आप एलिजिबल हो उस लोन के लिए, और यहाँ से ही आप डायरेक्ट अप्लाई भी कर सकते हो। यहाँ से भी आपका डिजिटली अप्रूव भी हो जाएगा और आप अपने एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हो। देख सकते हैं पोर्टल पे, मतलब यहाँ पर एकदम बड़े बड़े अक्षरों में शुरुआत में ही लिखा हुआ है। तेरह स्कीम्स अभी इस पोर्टल पे टोटल कितनी स्कीम्स इंटीग्रेट है मतलब जुड़ी हुई हैं तेरह स्कीम्स, और जो कि लोन की चार कैटेगरीज हैं, मतलब कि चार फील्ड है, ठीक है। इन स्कीम्स को चार फील्ड में बांटा गया है तेरह स्कीम्स को, ठीक है। और 125 प्लस यहाँ पर लेंडर्स हैं ऑन प्लेटफॉर्म। मतलब कि क्या है, गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं, जो लोन का स्कीम है, वो क्या जनरली क्या होता है कि जैसे मैं फॉर एग्जांपल के लिए बिजनेस लोन ले लेता हूँ, ठीक है, मुद्रा योजना है जैसे, तो उसमें क्या होता है कि अगर कोई अप्लाई करता है तो वो लोन कौन देता है, बैंक देता है, ठीक है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने बैंक को भी इंटीग्रेट कर रखा है। आप दिखाऊंगा अभी नीचे आपको स्क्रॉल करके कि कौन कौन से बैंक है, मेजर जितने भी इंडियन बैंक है वो सभी इंटीग्रेट है। तो बहुत ही ज़्यादा मतलब एक सीमलेस कनेक्टिविटी कहेंगे, डिजिटल कनेक्टिविटी कहेंगे इसको, कि सीमलेस डिजिटल कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने के लिए सिटीजन्स को गवर्नमेंट ने Jansamarth Portal को बनाया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर बात करता हूँ दोस्तों कि कौन-कौन सी वो कैटेगरी है जो यहाँ पर आपको अवेलेबल है, ठीक है। एजुकेशन लोन, ठीक है, agri infrastructure loan, business activity loan और लाइवलीहुड लोन। मतलब ये चार कैटेगरी हैं, चार कैटेगरी की स्कीम्स यहाँ पर अवेलेबल है। कौन-कौन से, education loan, agri infrastructure loan, business activity loan, livelihood loan. अब यहाँ पर मैं क्लियर करना चाहता हूं दोस्तों कि ये जो स्कीम्स हैं ये प्योरली सेंट्रल गवर्नमेंट की है। मतलब कि हमारे कंट्री में तीन स्कीम चलती हैं, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की, एक स्टेट गवर्नमेंट की और एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का हिस्सा होता है। दोनों ही मिलकर उस स्कीम को, मतलब सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को चलाती हैं, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट 60% फंडिंग प्रोवाइड करती है और स्टेट गवर्नमेंट 40% और जो छोटे राज्य हैं वो 20-20 प्रोवाइड करते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट उसमें 80 करती है। तो मतलब इस ये जो तीन टाइप की स्कीम्स है, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, उसमें से जो इस मतलब पोर्टल पे स्कीम अवेलेबल है वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम अवेलेबल है, ठीक है। तो मतलब कि आपको यहाँ पर ना ही सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम मिलेगी ना ही स्टेट गवर्नमेंट की। तो कोई अब ये क्वेश्चन मुझसे नहीं पूछेगा। बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि इस पे तो मतलब कोई किसी राज्य का, फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र ले लेते हैं, महाराष्ट्र गवर्नमेंट की कोई स्कीम है वो इस पे दिखेगी नहीं, तो वो कहेगा कि ये स्कीम तो है नहीं। तो मैं यही बताना चाहता हूँ कि इस पे स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम आपको नहीं दिखेगी, ना ही सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम भी इस पे दिखेंगी। सिर्फ क्या दिखेंगी, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है वही दिखेंगी, ठीक है। तो अब आपको क्लियर हो गया कि कौन-कौन सी स्कीम है। एजुकेशन लोन के लिए इस पे स्कीम है, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर लोन है, बिजनेस एक्टिविटी लोन है, लाइवलीहुड लोन है। अब देखिए एजुकेशन में कौन-कौन से लोन है वो भी बता देता हूँ। पहला है सेंट्रल सेक्टर इंटरेस्ट सब्सिडी। इस पे मतलब कि ये जो स्कीम है ये उन स्टूडेंट्स को दिया जाएगा, मतलब उन स्टूडेंट्स के लिए है जो इंडिया में मतलब एजुकेशन लेना चाहते हैं, मतलब इंडिया में एडमिशन लेना चाहते हैं, इंडियन गवर्नमेंट के किसी क्या कहते हैं कि यूनिवर्सिटी में या प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जो कि इंडिया में है, उसमें अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो एलिजिबल हैं। दूसरा जो नेक एक्रीडेटेड इंस्टीट्यूट है जो कि प्रोफेशनल टेक्निकल कोर्सेस ऑफर करते हैं, लाइक ठीक है, एमबीए हो गया या इंजीनियरिंग हो गया, ठीक है, वो इसमें वही कॉलेज क्या कहते हैं एलिजिबल हैं। मतलब कि ऐसा होता है एजुकेशन लोन में कि आप एजुकेशन लोन को अप्लाई करोगे तो वो पैसा डायरेक्ट आपके किस, किसके पास जाएगा, इंस्टीट्यूट के पास जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, इंस्टीट्यूट भी गवर्नमेंट से कनेक्टेड होते हैं कि कौन-कौन से इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट की किस स्कीम में कनेक्टेड है, ताकि अगर कोई स्टूडेंट किसी एजुकेशन लोन के लिए अप्लाई कर रहा है तो डायरेक्ट जिस इंस्टीट्यूट में उसने एडमिशन लिया है उसमें पैसा चला जाए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या है कि subsidy can be claimed only once, ठीक है। ये जो सब्सिडी है ये मतलब एक बार ही ली जा सकती है, ऐसा नहीं कि मतलब एक साल आपने इस कोर्स में एडमिशन लिया एमबीए में तो यहाँ से आपने मतलब इसको अवेल कर लिया इस स्कीम को, फिर दोबारा आपने क्या कहते हैं कि मतलब किसी इंजीनियरिंग या किसी टेक्निकल कोर्स में एडमिशन लिया, फिर दोबारा करना चाहते हो इस स्कीम के तहत लोन लेना चाहते हो तो नहीं मिलेगा, ठीक है। ये कि, किसके लिए है, UG courses, under graduation, post graduation, integrated courses, जो कि ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों होता है। अब देखिए यहाँ पर मेजर कैच ये है दोस्तों कि ये स्कीम मतलब कोई कैटेगरी वाइज नहीं है, मतलब बहुत सारी स्कीम आपको ऐसी दिखेंगी जिसमें कैटेगरी का बहुत बड़ा रोल है। कैटेगरी की क्या बात कर रहा हूँ मैं, जैसे scheduled tribe, scheduled caste, S T, S C, other backward class, OBC, या फिर जर्नल या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ईडब्ल्यूएस, ठीक है। आपने ये सुना होगा ना E W S, O B C, S T, S C, तो कई सारी स्कीम कैटेगरी वाइज बनाई जाती हैं। सिर्फ कोई स्कीम एस सी के लिए है या एस टी के लिए है या कोई स्कीम जनरल के लिए नहीं है, तो ऐसा होता है कोई स्कीम सभी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए है। तो जो ये वाला सेंट्रल सेक्टर इंटरेस्ट सब्सिडी है ये सिर्फ मतलब ऐसा नहीं है किसी पर्टिकुलर कैटेगरी के लिए, ये सभी के लिए है, ठीक है। तो मैं इस अभी वीडियो में सिर्फ एजुकेशन लोन के बारे में ही डिटेल में डिस्कस करूंगा। मैं सक्सेसिव वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं agri infrastructure loan, business activity loan, livelihood loan के बारे में अच्छे से बताऊंगा, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं ऐसा आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर to know more about this scheme click करना है। अब यहाँ पर एलिजिबल एप्लीकेंट इंस्टीट्यूशन, मतलब कि आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से यहाँ पर इंस्टीट्यूट एलिजिबल हैं, मतलब आप देख सकते हैं कि क्या आपने जिस कॉलेज में एडमिशन लिया है, अप्लाई किया है, वो एलिजिबल है कि नहीं। यहाँ पर चार कैटेगरी है, centrally funded technical institute, institution, institution of national importance, NAAC accredited university institution, NBA recognised professional courses. तो इस लिस्ट में जाकर आप देखिए, यहाँ पर एक लिस्ट खुल जाएगी, ठीक है। अब इस लिस्ट में आप जाकर अपने क्या कहते हैं कि कॉलेज को देख सकते हैं और क्या, और उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको अप्लाई करना है। इसमें बहुत अच्छे तरीके से सब कुछ दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए ये जो मतलब ये मुझे जो तरीका लगा है एलिजिबिलिटी का, ये बहुत ही बेस्ट लगा है, क्योंकि स्टूडेंट सबसे ज़्यादा कहीं फंसते हैं तो वो कहाँ फंसते हैं एलिजिबिलिटी को लेकर, कि वो इस लोन के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, कितना मतलब इसका ईएमआई बनेगा, कितने इंटरेस्ट पे ये लोन मिल रहा है, कैसे मिलेगा, ये सभी जानकारी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बहुत ही मतलब मुश्किल से मिलती है। तो ये वाला जो स्टेप है ये एकदम सिस्टम को पूरा रेवोल्यूशनाइज कर देगा, मतलब ये रेवोल्यूशनरी स्टेप है एक टाइप का। इसमें देखिए आप सिर्फ क्या, ये जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी ये विद इन इंडिया थी, ठीक है। इसमें आपको अपना स्लैब चूज करना है कि कितना आपका एनुअल इनकम है, जनरल है, ओबीसी एसटी है, चूज कर लेना है, ठीक है। ओबीसी एसटी इनके लिए, एसटी एससी माइनॉरिटी के लिए थोड़ा कंसेशन होगा, लेकिन ये सबके लिए है, ठीक है। तो select the courses you wish to attend, मतलब आप कौन सा कोर्स अटेंड कर रहे हैं, कितने साल का है, ठीक है, फुल टाइम है, पार्ट टाइम है, डिस्टेंस है, लर्निंग है, अदर है, कितना कोर्स फी है इसमें डालेंगे आप, ठीक है। मान लीजिए मैं डालता हूँ इसमें पाँच लाख, ठीक है, पाँच लाख मैंने डाल दिया इसमें। अब पाँच लाख डालने के बाद इसमें enter amount you intend to invest by yourself, कितना अमाउंट इस पाँच लाख आपकी फीस है, इसमें से कितना देना चाहते हो, मैं यहाँ पे दो लाख डाल देता हूँ, ठीक है। मान लीजिए मैंने यहाँ पर दो लाख डाल दिया, तो रिक्वायर्ड लोन अमाउंट कितना हो गया, तीन लाख। चेक कैलकुलेट एलिजिबिलिटी, देखिए यहाँ पर बहुत ही तगड़ी चीज़ आपको मिली है कि मैक्सिमम एलिजिबल लोन अमाउंट तीन लाख है, एलिजिबल सब्सिडी कितना है एक लाख सत्ताईस हज़ार, मंथली ई एम आई आपकी छब्बीस सौ की बनेगी, जो कि लोन टेन्योर कितना होगा बीस साल का, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा रहा है, congratulation you have we have found one education loan scheme for you, ठीक है। यहाँ पर एडिट करेंगे, जब यहाँ पर कैटेगरी को चेंज करेंगे, देखिए यहाँ पर जनरल के, के अलावा यहाँ पर एसटी करेंगे, अब चेक एलिजिबिलिटी करेंगे तो अभी भी यही दिखा रहा है, लेकिन आप इसमें जाकर स्कीम्स में जाकर एजुकेशन लोन में जाकर यहाँ पर जैसे डॉक्टर अंबेडकर क्या कहते हैं कि doctor Ambedkar central sector scheme जो है ये किसके लिए है, other backward class and economically backward class, OBC और ईबीसी के लिए है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी स्कीम्स है यहाँ पर, चार स्कीम आपकी, चार पांच स्कीम है ये क्या कहते हैं एजुकेशन लोन की, मैं डिटेल में उसके बारे में बात कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, आपको सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। सेंट्रल सेक्टर इंटरेस्ट सब्सिडी के बारे में मैंने बात कर लिया। अब देखो पढ़ो प्रदेश, ठीक है, ये भी एक स्कीम है, doctor Ambedkar central sector scheme है, ठीक है। ये तीन स्कीम आपको दिखेंगी एजुकेशन से रिलेटेड, और डिटेल में मैं agri infrastructure, business activity, livelihood loan के बारे में मैं डिटेल में बात करूंगा। इसके अलावा मैं थोड़ा और इसके बारे में बता देता हूं, जैसा कि मैं बता चुका हूं कि चेक एलिजिबिलिटी, यहां पर एलिजिबल हो कि नहीं आप चेक कर सकते हो। अभी दिखाया मैंने एजुकेशन लोन में, अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन, डिजिटली अप्रूव भी हो जाएगा और ट्रैक कर सकते हो आप एप्लीकेशन को, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डिजिटल इंटीग्रेशन है, मतलब ये जितनी भी चीज़ें हैं डिजिटली इंडियन गवर्नमेंट की, जैसे आधार आपको पता है कि डिजिटल मतलब हमारा आइडेंटिटी प्रूफ है, ठीक है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो central board of direct taxes है और एनएसडीएल है, एलजीडी है, ये सभी इंटीग्रेट हैं। मतलब कि पहले क्या होता था कि आप एक एप्लीकेशन डालते हो तो अगर मान लीजिए उसमें आपने मान लीजिए ये एजुकेशन लोन है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के पास गया, तो उस मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को क्या करना पड़ता था, आधार को अप्रोच करना पड़ता था, मतलब यू I D A I को अप्रोच करना पड़ता था, फिर एन एस डी एल को अप्रोच करना पड़ता था, सी बी डी टी को अप्रोच करना पड़ता था और वेरीफाई करना पड़ता था डॉक्यूमेंट को। लेकिन इस पोर्टल पे सभी जो ये एजेंसीज हैं ये इंटीग्रेट हो चुकी हैं, एक जगह कनेक्ट हो चुकी हैं। तो अब क्या है, जो एप्लीकेशन है वो भी बहुत ही फास्ट तरीके से मतलब क्लियर होगा, ठीक है। और जो अप्रूवल मिलना होगा तो अप्रूवल मिलेगा, अगर अप्रूवल नहीं मिलना होगा तो तुरंत आपको पता चलेगा कि आप मतलब आपका लोन अप्रूव्ड हो पाया है या नहीं। देखिए यहाँ पर बैंक पार्टनर है और की स्टॉक होल्डर है जो मतलब इस Jansamarth Portal पर इंटीग्रेट है। जो मेजर बैंक है आप देख सकते हैं, जो एस बी आई है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, पंजाब नेशनल बैंक है, केनरा है, बैंक ऑफ इंडिया है और कुछ प्राइवेट बैंक भी है, आई सी आई सी आई है, एक्सिस है, आई ये एच डी एफ सी है, कोटक है। तो ऐसे बहुत सारे हैं। फिर भी अगर आपको कुछ और जानना है इससे रिलेटेड, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे डायरेक्ट अप्रोच कर सकते हो। वो कैसे, सिंपली आपको टेलीग्राम पर जाना है और सर्च करना है, ठीक है। मेरा एक ग्रुप है, ठीक है, IGNOU BABA जी, उसको सर्च करना है, वहाँ आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो। बहुत सारे लोग, बहुत सारे बच्चे, स्टूडेंट्स क्वेश्चन पूछते हैं, तो आप भी पूछ सकते हो, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी हो, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. और एक चीज़ जो मैं बताना भूल गया था ये है कि मैं आने वाली सक्सेसिव वीडियो में जो अदर स्कीम्स हैं उनके भी जो ये लोन्स हैं, एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर लोन है, जैसे ये ए सी ए बी सी और ये agriculture marketing infrastructure, agriculture infrastructure fund, ऐसी ऐसी बहुत सारी जो बिजनेस एक्टिविटी लोन है, लाइवलीहुड स्कीम है जो दीनदयाल अंत्योदय योजना, ठीक है, इनके बारे में भी डिटेल में बताऊंगा और कैसे इसके लिए अप्लाई करना है मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.